जय हिंद दोस्तों, dhamni aur shira mein antar. जी हाँ दोस्तों, अगर ऐसे याद करेंगे तो कभी नहीं भूलेंगे। मैं बताने जा रहा हूँ आपको dhamni aur shira में ऐसे याद रखने के तरीके जो कि आपको याद रखने के बाद भूलने में परेशानी होगी। जी हाँ, लोगों को याद रखने में परेशानी होती है, लेकिन आपको याद करने के बाद भूलने में परेशानी होगी। तो चलिए देखते हैं कौन से बड़े बड़े अंतर है। दोस्तों इतने अंतर बताऊंगा जिसमें से आप कुछ अंतर भी याद कर लोगे तो आप लिख सकते हो, बता सकते हो। आपको सभी अंतर अगर नहीं याद रहते तब भी मैं आपको ऐसे नौ दस अंतर बताऊंगा कि जिसमें से आप कुछ अंतर ही याद करके लिख सकते हो बड़ी आसानी से, बड़े सीधे तरीके से। फिलहाल आगे बढ़ते हैं, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना, वीडियो को पूरा देखना। जी हाँ, वीडियो पूरा देखना। dhamni aur shira के बीच में अंतर बताऊं उससे पहले आपको कुछ बातें बता दूं जो कि काम की बातें, छोटी-छोटी बातें, काम की बातें। धमनी किसे कहते हैं? तो धमनी, धमनियाँ एक प्रकार की रक्त नलिका होती है। जी हाँ, एक प्रकार की रक्त नलिका होती है जिसके अंदर शुद्ध रक्त का प्रवाह होता है और इसका कार्य होता है हृदय से शुद्ध रक्त को ले जाकर मानव शरीर के विभिन्न अंगों तक पहुँचाना। जबकि धमनियों में प्रवाहित होने वाले रक्त में ऑक्सीजन की मात्रा भी अधिक पाई जाती है, ध्यान रखने वाली बात। अगला, पल्मोनरी धमनी और पल्मोनरी शिरा किसे कहते हैं? तो पल्मोन पल्मोनरी धमनी, इसमें दोस्तों मानव शरीर की ये एकमात्र ऐसी धमनी है जिसमें अशुद्ध रक्त बहता है या शुद्ध रक्त का प्रवाह होता है और यह धमनी रक्त को दायां निलय से फेफड़ों तक पहुंचाती है। पल्मोनरी शिरा किसे कहते हैं वो भी हम देख लेते हैं, ठीक है। अच्छा, कोई भी पूछ सकता है पल्मोनरी धमनी कहाँ से कहाँ तक रक्त को पहुँचाती है, तो यह रक्त को दायां निलय से फेफड़ों तक पहुँचाती है, ठीक है। चलिए उसी तरह बता दूं पल्मोनरी शिरा किसे कहते हैं, तो मानव शरीर में पल्मोनरी शिरा एक ऐसी शिरा है जिसमें शुद्ध रक्त का प्रवाह होता है और ये फेफड़ों से रक्त को बाएं आलिंद तक पहुंचाती है। याद रखने वाली बात है, बाएं आलिंद तक पहुंचाती है। शिरा किसे कहते हैं वो भी शॉर्ट में देख लेते हैं। शिराएं भी एक प्रकार की रक्तवाहिनी है, लेकिन इसमें अशुद्ध रक्त बहता है जबकि धमनी में शुद्ध रक्त बहता है और इसमें बहने वाले रक्त में ऑक्सीजन की मात्रा कम होती है और कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा अधिक पाई जाती है। अच्छा, दोनों के कार्य क्या है, अंतर देखने से पहले कार्य भी देख लेते हैं दोस्तों, वीडियो पूरा देखना, ठीक है। धमनी और शिराओं के कार्य यह है कि इनमें दोनों में ही रक्त का प्रवाह होता है, लेकिन धमनियों के कार्य है यह हृदय से शुद्ध रक्त को लेकर मानव शरीर के अंग अंगों तक पहुंचाती है, जबकि शिराओं का कार्य है यह मानव शरीर के अन्य अंगों से अशुद्ध रक्त को लेकर हृदय तक पहुंचाती है, ठीक है। अब इसमें मुख्य अंतर देख लेते हैं दोस्तों। मुख्य अंतर कौन कौन से हैं, तो बहुत सारे मुख्य अंतर है, आपको जानना जरूरी है। dhamni aur shira, धमनियों में रक्त हृदय से अंगों की ओर जाता है, जबकि शिराओं में रक्त अंगों से हृदय की ओर जाता है, ठीक है। अब दूसरा अंतर देखते हैं दोस्तों, धमनियों में ऑक्सी ऑक्सीकृत रक्त होने के कारण लाल दिखाई देता है, जबकि शिराओं के रक्त में कार्बन डाइऑक्साइड की उपस्थिति के कारण नीली दिखाई देती है।
धमनियों में शुद्ध रक्त का प्रवाह होता है, जबकि शिराओं में अशुद्ध रक्त का प्रवाह होता है। धमनियों में भित्तियाँ मोटी और लचीली होती है, जबकि शिराओं में भित्तियाँ कम मोटी यानी कि पतली और कम लचीली होती है। हृदय की धड़कन गति के कारण, हृदय की धड़कन गति के कारण धमनियों में रक्त का प्रवाह अधिक तीव्र गति से होता है, जबकि शिराओं में रक्त का प्रवाह एक समान गति से होता है। अगला अंतर, धमनियों में अंदर की गुहा सकड़ी होती है, जबकि शिराओं में अंदर की गुहा चौड़ी होती है। अगला अंतर, धमनियां त्वचा से दूर अंदर की ओर स्थित होती है, जबकि शिराएं त्वचा के निकट बाहर की ओर स्थित होती है। अगला अंतर, पल्मोनरी पल्मोनरी धमनी में अशुद्ध रक्त का प्रवाह होता है, जबकि पल्मोनरी शिरा में शुद्ध रक्त का प्रवाह होता है। याद रखने वाली बातें हैं। धमनी में कपाट नहीं पाए जाते हैं, जबकि शिराओं में कपाट पाए जाते हैं। जबकि धमनी में पाए जाने वाले कपाट का आयतन में कोई परिवर्तन नहीं होता है, जबकि इसमें जो कपाट पाए जाते हैं शिरा में, उसमें परिवर्तन होता रहता है। तो दोस्तों, उम्मीद है वीडियो पसंद आया होगा। चैनल को जरूर सब्सक्राइब करो। धन्यवाद।